नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगा कि ये जो मैंने apps यहाँ पर डाउनलोड किया हुआ है, देख सकते हैं अमेजॉन ऐप, ये आपका Chrome, Classroom, Google Duo, Flipkart, InShot, Instagram, IRCTC rail connect. कैसे पता लगाएं कि ये apps कौन से country के हैं? तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, इसके लिए आपको दो apps डाउनलोड करने हैं। हालांकि यहाँ पर एक ही ऐप से आप पता लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर दो ऐप मैंने आपको बता रहा हूँ। तो चलिए इन ऐप का नाम पता लगाते हैं और इसको डाउनलोड और इंस्टॉल करके आपको मैं लिस्ट ऐप एंड अनइंस्टॉलर, इसको आप कर लीजिए।
पहला है बताऊंगा।
यह आपका वन टच ऐप लैब्स का है, इसको आप पहले डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। और जो दूसरा ऐप है आपका, वो ऐप है आपका, देख सकते हैं, ये आपका AppCountryFinder। आप इसको टाइप कर लीजिएगा AppCountryFinder, तो थोड़े से नीचे आपको दिखाई देगा बॉम्बे टोन करके। बहुत सारे ऐप दूसरे भी हैं, लेकिन आपका मैंने ये कर दिया है, ठीक है। तो इसको भी आप इंस्टॉल करना है। सबसे पहले मैं इसको दिखाता हूँ, इसके मदद से आप कैसे पता लगा सकते हैं। सबसे पहले देखिए ओपन कर लिया तो इसका इंटरफेस फेस आपका बहुत बिल्कुल ही आसान है इस तरीके का, तो ये बता देगा। जैसे कि ट्रू कॉलर स्वीडन का है, इनशॉट आपका यूनाइटेड स्टेट का है, ठीक है। फ़ोन पे आपका इंडिया का है, जैसे कि मुझे पता लगाना है फ्लिपकार्ट इंडिया का है। जूम, जूम आप देख सकते हैं ये यूनाइटेड स्टेट का है, ये बता रहे हैं आप। इसके बाद इंस्टाग्राम यूनाइटेड स्टेट का है। इसी तरीके से आप पता लगा सकते हैं। गूगल मीट ये यूनाइटेड स्टेट का है। कीप नोट्स ये भी पता ही आपको यूनाइटेड स्टेट का है। ईमो नहीं पता लगा रहा है ये, अपडेट के बाद इस इसमें और सुधार आ जाएगा। और जो दूसरा ऐप मैंने बताया वो ऐप आपका कौन सा है, list apps and country finder. जैसे कि आप देख सकते हैं list app and country finder, आप इसको list, list all apps and uninstaller ये आप करना है। तो इसके बाद आपको इंस्टॉल कर लिया है और इस तरीके से इस तरीके से आपको यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे कि आप देख सकते हैं व्हाट्सएप, व्हाट्सएप आपको दिखाई दे रहा है यूएसए का। इसी तरीके से आप देख सकते हैं फ्लिपकार्ट ये आपका इंडिया का है, जूम आपका यूएसए का है, भीम आपको नहीं पता लगा रहा है, इंस्टाग्राम आपका यूएसए का है, एमएक्स प्लेयर सिंगापुर का है। इसी तरीके से आप देखा देख सक देख सकते हैं कि कौन से country का आपका गूगल मीट आपका यूएसए का है, ठीक है। यूट्यूब स्टूडियो नहीं बता रहा, गूगल पे आपका यूएसए का, ट्रांसलेट भी आपका यूएसए का ही बता रहा है, तो ये बिल्कुल भी सही है। आरोग्य सेतु देखिए इंडिया का है, बिल्कुल सही बता रहा है। माई जियो भी इंडिया का है, सही बता रहा है। आईआरसीटीसी का रेल कनेक्ट ये भी आपका इंडिया का ही, ये भी सही बता रहा है। गूगल क्लासरूम ये आपका यूएसए का है, ये भी सही बता रहा है। तो लगभग आपका सही है, सब सभी सही बताते हैं। लेकिन बहुत सारे अभी देखिए प्ले स्टोर में बहुत सारे apps हैं, तो अभी ये हालिया डेवलप किया गया है, इसको और आपके अपडेट्स आते रहेंगे तो इसमें आपका और इम्प्रूवमेंट होता रहेगा। यह आपके ज़्यादा कुछ नहीं, तीन या दो एम बी के apps हैं, इसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं और Country of origin apps का आप पता लगा सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप country of origin पता लगाने के लिए इन apps का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, अगले वीडियो के लिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।